ये पहचान है। मैं आपको एक न्यूमेरिकल करा देता हूँ इक्वल वेक्टर का। मेरे पास एक एग्जांपल आया, इफ वेक्टर ए बराबर two I plus three J and vector B बराबर A I plus B J and A बराबर बी, तो आपसे पूछा गया है ए प्लस बी बराबर क्वेश्चन मार्क। दोस्तों आप जानते हैं ये बहुत इजी क्वेश्चन है। मैं अगर इसको ऐसे लिखता हूं, ये वेक्टर ए बराबर vector B, vector A two I plus three J and ये A I plus B J, I का आई से कंपेयर, जे का जे से कंपेयर, तो ए का मान दो और बी का मान तीन। मेरे से पूछा गया है ए प्लस बी बताइए, तो दो प्लस तीन आंसर आ जाएगा मेरे पास पांच। आप समझदार हैं, सिंपल क्वेश्चन है, हो गया। मेरे पास यही क्वेश्चन ऐसे दिया होता, focus, this is most important. मेरे पास अगर ये क्वेश्चन होता, ध्यान दीजिएगा, देखने में एक जैसा होगा लेकिन आपको हिला सकता है, two I plus three J and vector B बराबर अगर मेरे पास ए आई दिया होता, तो आपसे पूछा जाए ए का मान बताइए, इफ वेक्टर ए बराबर वेक्टर बी। मेरे पास ऑप्शन दे रखा है तीन, बी ऑप्शन दे रखा है दो, सी ऑप्शन दे रखा है पांच और डी ऑप्शन दे रखा है फाइव। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चा अक करेगा ना धक करेगा, धड़ाक से ना आंसर देगा। कैसे देगा? वो ए के बराबर बी कर देगा, ए के बराबर बी कर देगा और ए को लिख देगा two I plus three J और बी को लिख देगा ए आई। राइट या रॉन्ग? उम्मीद करता हूं आपका जवाब राइट आया होगा। ऐसे करेंगे आप। अगला पॉइंट ये करेंगे, आई को आई से कंपेयर कर देंगे, ये है नहीं है आप छोड़ देंगे और आप ए बराबर दो लिख देंगे, जो सरासर गलत है। दोस्तों ये गलत इसलिए है, हम आपको समझाएंगे इसका कारण क्या है गलत। दोस्तों आप इस चीज को ध्यान दीजिए। मैंने ये देखा कि यहां पे दे रखा है two I plus three J बराबर A I plus zero J, करेंगे कि नहीं करेंगे आप? करेंगे। तो आप देखेंगे आई की कंपेयर आई से तो ए बराबर टू आ गया, तो जे की कंपेयर जे से करेंगे नहीं करेंगे? तो यहाँ पे तीन बराबर जीरो आ गया और तीन बराबर जीरो पॉसिबल नहीं है, इसलिए ए का मान दो नहीं होगा, तो ए का मान क्या होगा? फाइव। रीजन क्या होगा? चूंकि वेक्टर ए बराबर बी ही नहीं है, हो ही नहीं सकता कभी, क्योंकि तीन बराबर ज़ीरो नहीं हो सकता। Thank you so much समझ में आया? इस बात को ध्यान रखिएगा। इसी तरीके से हम क्लास को प्रॉपर देखने वाले हैं। आइए। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये आपको नोट करना चाहिए, ये आपके इक्वल वेक्टर की कहानी है। अच्छी तरीके से नोट कर लीजिए, फटाफट ध्यान से। जी भाई साहब, आइए समझते हैं ये प्रॉपर। तो ये हमारा इक्वल वेक्टर था, हम समझ चुके हैं। दूसरा आ रहा है हमारे पास, ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा, ध्यान रखिएगा, सावधान रहिएगा, आप गलती कर सकते हैं, ये बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है। आइए समझते हैं, हमारे पास दूसरा आ रहा है ज़ीरो वेक्टर। ज़ीरो वेक्टर क्या है?